छात्रों तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो आपकी Geography दिसंबर के एग्जाम में हो चुका है, तो JRF की और UGC NET की कट ऑफ कितने पे लगेगी। तो ये पिछली बार जो जून 2023 में एग्ज़ाम हुआ था तो उसके अंदर जो कट ऑफ है वो कितने पे गई थी, तो उसके हिसाब से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कट ऑफ कितने में जाएगी। क्योंकि जून का जो एग्ज़ाम था थोड़ा इजी था, अब की बार का थोड़ा एग्ज़ाम हार्ड आया था, कठिन था थोड़ा एग्ज़ाम, ठीक, लेंथी क्वेश्चन थे, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन ज़्यादा थे, सिलेबस जिसने कवर कर रखा था, मतलब पढ़े बिल्कुल जिन्होंने अच्छे तरीके से पढ़ रखा था उनका भी दिमाग का दही हो गया था पेपर को देख करके, एकदम हैरान हो गए कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ रखे थे। लेकिन फिर भी एग्ज़ाम तो एग्ज़ाम ही है, NTA वाला अगर नॉर्मल अगर पेपर बना दे तो फिर कट ऑफ और भी हाई चली जाए, तो ऐसा तो क्वेश्चन बनाएंगे ही जो सभी को ना आए, मतलब जो अपने आप को ज़्यादा ज्योग्राफर मानते हैं तो वो उनका वहम वहाँ जा कर के दूर हो जाता है, ठीक है। तो कभी भी और जो मतलब ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके चले गए तो उनके हिसाब से भी किसी का NET JRF नहीं होने वाला। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक दो रिपीट होते हैं, हालांकि जून वाले में अच्छे खासे रिपीट रिपीट हुए थे क्वेश्चन, लेकिन अब की बार ऐसा कुछ नहीं था। नए नए क्वेश्चन बन के आते हैं बिल्कुल, ठीक है, जो कभी पैदा ही नहीं हुए, नए नए क्वेश्चन पैदा होते हैं हर बार। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कितने कट ऑफ जा सकती है आपकी। तो जो कट ऑफ है अनरिजर्व कैटेगरी की, जनरल कैटेगरी बात करें तो 208 पर JRF की कट ऑफ थी पिछली बार, 208 नंबर पर, यानी कि 104 क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा कट ऑफ गई थी। 104 क्वेश्चन आपको ठीक करने पड़ेंगे जनरल कैटेगरी के अंदर आपको अगर JRF करना है तो। उसके बाद में इसके जो नेट की हम बात कर लेते हैं तो वो आपकी कितने पर, 186 पर गई थी। तो करीबन ये मान लीजिएगा सात आपका तिरानवे क्वेश्चंस पर, करीबन आप तिरानवे क्वेश्चन ठीक करेंगे तो जब जा कर के आपका जो है नेट क्वालिफाई होगा जनरल कैटेगरी के अंदर, ठीक है, उस हिसाब से कट ऑफ थी। और EWS की बात करें तो 200 नंबर पर यानी कि 100 क्वेश्चन ठीक होने पर शतक अगर आप जड़ देते हैं तो आपका EWS में JRF था। और एक सौ बहत्तर पर यानी कि करीबन छियासी क्वेश्चन अगर आप ठीक करते हैं तो आपका EWS में नेट क्वालिफाई था। और जो आपकी EWS का और OBC का जो नेट की कट ऑफ है वो सेम रही थी, और लेकिन JRF में OBC में थोड़ा फ़र्क था, एक सौ छियानवे पर थी, ठीक है। तो अब की बार की अगर बात कर लेते हैं, SC की आपके एक सौ चौरासी पर थी, एक सौ चौरासी पर आपका जो है करीबन आपके अगर बानवे क्वेश्चन ठीक होते हैं तो आपका JRF है। और 160 पर यानी कि 80 क्वेश्चन ठीक होने पर आपका क्या है, नेट क्वालिफाई है SC कैटेगरी में, ठीक है। और यह हम बात कर लेते हैं ST की, तो ST की एक सौ छिहत्तर पर JRF था, ठीक है, और एक सौ बावन पर जो आपका नेट था। तो यहाँ हम बात कर लेते हैं कि मतलब काफ़ी कम पर कट हो जाती है बाकी और कैटेगरी भी। तो अब की बार कितनी रहने वाली है? तो अब की बार जो यहाँ पहले पेपर थोड़ा टफ था इसलिए 104 क्वेश्चन पर गई थी, लेकिन अब की बार जो कट ऑफ आपकी जर्नल की वो 102 क्वेश्चन यानी कि 204 पर रहने वाली है, ठीक है। तो दो क्वेश्चन माइनस ही कर लीजिएगा, दो क्वेश्चन, ठीक है, 204 पर रहने वाली है। और यहीं हम बात कर लें अगर आपके ई डब्ल्यू एस की, तो वो आपकी अट्ठानवे से लेकर के सौ क्वेश्चन तक रहेगी, यानी कि अट्ठानवे तक आ सकती है, अट्ठानवे निन्यानवे, यानी कि सौ प्लस नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि अब की बार का पेपर थोड़ा हार्ड था जून वाले से, तो अट्ठानवे निन्यानवे क्वेश्चन पर रह सकती है आपकी कट ऑफ, ठीक है। और हम वहीं ई डब्ल्यू एस की ओ बी सी की बात कर लें तो ओ बी सी की दो माइनस कर लीजिएगा तो इसकी एक सौ चौरानवे के आसपास रहेगी आपकी कट ऑफ, ठीक है। और वहीं एससी की बात करें तो वो आपकी एक सौ बयासी पर जो है आपकी और आपको JRF की कट ऑफ लगभग देखने को मिल सकती है। और वहीं हम बात कर लें कि नेट की जो जनरल की कट ऑफ है तो वो एक सौ चौरासी के करीबन रहने वाली है। और जो ई डब्ल्यू एस की है वो 170 पर, 170 के आर पर, और यही 170 ये रहेगी। और ये जो एससी कैटेगरी है वो सेम ही रह सकती है अस्सी क्वेश्चन, क्योंकि इससे कम तो नहीं जाएगी, ठीक है। और वहीं एसटी की बात कर ले तो काफ़ी यानी कि दो या दो, एक दो क्वेश्चन माइनस ही रहेगी अब की बार, क्योंकि पेपर थोड़ा लेंथी आया था, तो इसलिए जो कट ऑफ है आपकी वो थोड़ी कम ही जाने की चांसेस है। तो ये कट ऑफ है, अगर आपका आंसर की आ जाएगी, आंसर की जो आपकी है वो करीबन 24 से 25 दिसंबर तक आपकी जो आंसर की है वो आपकी आ जाएगी, ठीक है। प्रोविजनल आंसर की नहीं है होगी, ये टेंटेटिव होगी, आप चैलेंज कर सकेंगे। दो दिन का आपको टाइम मिलेगा, दो या तीन दिन का आपको टाइम मिलेगा। और आप किसी क्वेश्चन पर आपको डाउट लगता है आपको चैलेंज कर सकते हैं। चैलेंज के लिए आपको तीन सौ रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन चैलेंज किया हुआ सही निकल जाता है तो आपके फीस वापस मिल जाती है, नहीं तो आपके जो तीन सौ रुपये समझ लिए गए, और क्वेश्चन ठीक नहीं होता तो। हाँ, अगर किसी को डाउट लगे तो वो कर कर सकता है। और कमेंट में बताइएगा कि किस स्टूडेंट के कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, किसी के सत्तर ठीक हो रहे हैं क्या सेकंड में, फर्स्ट में अगर तीस ठीक हो रहे हैं तो ये बहुत अच्छा स्कोर है। अगर कोई शतक जड़ रहा है, शतक जड़ने वाला कोई भी कैटेगरी का है अब की बार, तो उसका JRF होने की पूरे पूरे चांसेस है, ई डब्ल्यू एस में भी और जनरल कैटेगरी में भी, क्योंकि अब की बार का पेपर थोड़ा लेंथी था। तो सौ क्वेश्चन अगर किसी के ठीक हो रहे हैं तो मानिए चलिएगा JRF हो जाएगा, ठीक है। और इससे थोड़े कम है नब्बे पचानवे तो आपका नेट क्वालिफाई हो जाएगा। तो हो होप आई सो आपके मतलब ठीक ही हुआ होगा पेपर जितनी तैयारी की है, ठीक है। तो इसी प्रकार की और वीडियो अपने चैनल पर आपको मिलती रहेगी और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगली वीडियो में आपको क्वेश्चन पेपर जैसे आ जाएगा तो उसको मैं सॉल्यूशन भी करवाऊंगा, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट को ज्योग्राफी के जून के एग्जाम की तैयारी करनी है तो उसके लिए आपको हमारे चैनल पर जो पीडीएफ मिलेगी सभी की टेन की टेन यूनिट्स की बुक्स की पीडीएफ मिलती है यहाँ, ठीक है, तो वो आपको यहाँ मिल जाएगी। धन्यवाद।